बारत वासी नहीं पूरी दुनिया को 23 अगस्त का बेसबरी से इंतजार है इसरो एलान कर चुगा है कि इस दिन 6 बच कर 4 मिनिट पर चंद्रयान 3 के विक्रम लेंडर की चांद पर सौफ्ट लेंडिंग की कोशिश की जाएगी विक्रम लेंडर चंद्रमा के दक्षनी दुरूपर सौफ्ट लेंडिंग के लिए आखरी तयारी कर रहा है आज चंद्रमा की चकर लगाने की उसकी आखरी रात है इस बीट चंद्रयान 3 की लैंडिंग को लेकर इसरो के पूरु सलाकार का कहना है कि विक्रम लैंडर को इस तरह से तयार किया गया है कि अगर सौफ्ट लैंडिंग नहीं भी हुई तो यान रफ लैंडिंग संभाल सकता है 23 अगस्त को भारत इतिहास रचने बाला है बुदवार को भारत का चंद्रमिशन चंद्रयान 3 शाम 6 बचकर 4 मिनट पर चांद की सता को चुमेगा इस दुरलब नजारे को पूरी दुनिया देखने वाली है इस दो ने गोशना की है कि शाम 5 बचकर 20 मिनट पर लाइब टेलिका सकेगी हलाकि अगर ऐसा नहीं हुआ तो क्या होगा इसे लेकर भी वज्यानिक पूरी तरीके से तयार है सबसे पहले जान लेते हैं सौफ्ट लेंडिंग क्या है किसी भी अंत्रिक्षियान की चांद या किसी अन्य ग्रह पर सौफ्ट लेंडिंग बहत जरूरी होती है ऐसा इसलिए क्योंकि सौफ्ट लेंडिंग से यान की उपकरन सुरक्षित रहने की संभावना ज्यादा रहती है इसलिए सौफ्ट लेंडिंग से पहले यान की स्पीड कम की जाती है ताकि यान का लेंडर चांद पर उतरते वक्त सुरक्षित लेंड कर सके इसलिए इस रोचीप एक बयान में ये भी कहाए कि अगर विक्रम लेंडर 23 अगस्त को सॉफ्ट लेंडिंग करने में असमर्थ रहता है तो 27 अगस्त को दूसरा प्रयास किया जाएगा अगर दो थ्रस्टर्स भी काम करते हैं तो भी हम उतर सकते हैं बहुत सारे बदलाओ किये गए हैं सॉफ्टेयर और हाडवेर दोनों का सिमुलेशन किया गया है चंद्रमा की सतह पर चीजों का अनुकरन किया गया है पतादें इससे पहले इसरों ने 22 अगस्त को चांद की नई तस्वीरे जारी की थी पताएगा कि विक्रम लेंडर ने 70 किलोमेटर गूचाए पर चंद्रमा की तस्वीरे खीची है इसरों ने इसे एक वीडियो के जरीए लोगों की बीच साजा भी किया है